दोस्तों मार्केट वियू के साथ हाजर हैं आज आपने देखा गए इंडेक्स जो है वो गैप डाउन ओपन हुआ उसके बाद डाउन साइट पर ही कांटिन्यू करता गया गया है एक ताली सदार तीन सो जो लगा है वो है ताली सदार दो सुपर चेटर थोड़ा से एंडेक्स बेरिकवर हुआ इंडेक्स ब्याली सदार का लेवल जो है वो ड्रेक हुआ आज ओपनिंग के टाइम ही और फिर दुबारा रिकवर नहीं हो सकता है उसके बाद आप देख रहे हैं कि जो बेरिश्क्रास है इंडिकेटर के लिहाद से वो भी जनरेट हो गया वालियम की बात करें तो वालियम इंतहाई कम है मार्किट कल की वीडियो के मताब मैंने बताया था आपको क्लिटीकल अंसर्टैनिट यह वीकेड्स अगर आए गी किसी सिच्वेशन बनती नजर आई है कल और आज को देखें तो यह आज जो के डिकलाइन हमें नजर आ रहा है इसके बाद यहां पर आगे मार्केट में एक स्पूर्ट सी लिया है और एक बुलिश क्रास सा बनता है नजर आ रहा है यह जो एंड पर बाइंग आई है इसमें व आपने क्वानटिटी को होल्ड कर लेते हैं और भाय करके वह इस वालियूम की वज़ा है मैंने भी आप से यह जिनके पास होल्डिंग्स हैं वो सुबह उपर सेल किया करें और नीचे जो है वो दुबारा उसको भाय कर लिया करें तोंकि आपकी पुरानी होल्डिंग्स है और यहां आप लास्ट नहीं कर सकते हैं इस क्रास से लगता है कि शायद थोड़ा सा मार्केट पाजिटिव हो कल थोड़ा सा मार्केट रिवर्सल ले ताली सजार छेसो तक का लेकर जितना इंटेंस महोल है वहां से फिर अगर यह डाउन साइट पर आता है तो डाउन ज्यादा स्ट्रांग लाग रही है यहां से मार्केट डाउन होते हुए एक ताली सजार को टच कर सकती है अभी भी जो आज की क्लोजिंग है उसमें मार्केट के पास तकरीबन तीन सो सट्सट पॉइंट ऐसे हैं जो मार्केट नीचे की तरह निकाल सकती है इसलिए सुबो अगर आपको थोड़ी सी रिकवरी नजर आती है वहां पे शाट सेलिंग भी की जा सकती है या वहां पे अपनी जो डिलीवरी है उस पर कुछ परसंट एक सेल करके नीचे डिप पे दुबारा भाइंग भी की जा सकती है इसके बाद हम देखते हैं आज का बाइंग सेलिग यह निचे हमारे जो इंसिटुशन है बाइंग पे कौन है और सेलिंग पे कौन बाइंग सेलिंग डेटा जो है वो डायरेक्ट एंड सीपिल की वेबसाइट से आपके साथ शीर किया जा रहा है इसमें पहला फॉरण इंगे इन्होंने 47 डालर की सेलिंग की है उसके बाद फ फीपी जो है उसकी बाइंग है वो है 4,24,471 डालर तो यह जो बाइंग है यह ओवराल तो इसका मतलब है कि आज जो फॉर्णर है उन्होंने दिप पे माल को बाइंग किया है अब हम लोकल इंवेस्टर का पोटफोलियो देखते हैं कि वहां प्लेयर ने क्या रोल प्ले किय यह आपके सामने लोकल इंवेस्टर का पोटफोलियो है इसमें आप देखे हैं सबसे पहले इंडिविजुल्स हैं इंडिविजुल्स ने 1,28,504 डालर की सेलिंग की उसके बाद कंपनीज हैं कंपनीज ने 4,44,635 डालर की बाइंग की है उसके बाद बैंक्स ने सेलिंग की है 4,49,707 डालर की बैंक्स की सेलिंग है उसके बाद NBFC की सेलिंग है 2,29,75 डालर की सेलिंग की बाद करते चलें तो आगे जाके ब्रोकर्स की सेलिंग है 5,6,232 डालर की और नीचे जो है उसके इंशोरस है उन्होंने आज जो सेलिंग की है वो 1,25,907 डालर की तो बाइंग की अगर बात करें तो मैंगे बाइंग में एक तो आपने कंपनीज को देखा विए चार लाग चालीस अजार 635 डालर की बाइंग ने की है उसके बाद mutual funds की कुछ बाइंग गया दो लाग चुरासीजार तीन सो अठावन डालर की और अधर आर्गनाइज़ेशन ने दो लाग तर दार नो सो एक तर डालर की बाइंग की है तो ओवराल जो बाइंग है वो companies की है, mutual funds की है, other organization की है और foreign investor की है हमारे हाँ जो selling है वो है individuals की और brokers की, brokers की आज panic selling देखने में आई है तो जब तक broker इस तरह panic selling करता है, market जो है इस panic को continue कर सकती है इसलिए आप जो है वो sell on strength और buy on dip वाला काम क्या करें तो थोड़े पैनिक पर sell करें और ज्यादा पैनिक पर नीचे से उसको recover कर लें जो holdings आपने रखी हुई है जी तो दोस्तों ये था market का view, market आप देखें कि downside के channel को continue करते हुए वापस भूड गई है यहां से और बिल्किए इस high को भी touch में किया उसके बाद अगर आप नीचे का level देखते हैं तो market उस नीचे के level को touch करते हुए यानिक तालीस जार या चालीस जार नो सो को touch करते हुए नजर आ रही है ऐसी सुरत में और सेलान सट्रेंट सट्रेंट इसमें यह होगी कि अगर market शुरू में 100-100 माइनस है और बाद में पैनिक में जो है वो 500-600 माइनस हो जाती है तो वो 100 जो माइनस है वो सट्रेंट ही समझी जाएगी जोरी नहीं कि यह green zone आपको दिखाए तो जो market जैसा भी यह करें वैसा आप अपने strategy को change करते जाए और अपने trade को manage करते जाए यह था मेरा view मिलता हूं किसी और वीडियो में इजादत दीजिए अला आपीस